नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे YouTube channel teaching exam overload में। दोस्तों, आज से आपकी CTET DECEMBER 2023 में जो पेपर होना है उसकी क्लासेस स्टार्ट हो गई हैं, जिसके अंतर्गत आज आपकी सीडीपी की पहली क्लास है। आज मैं आपको सीडीपी की पहली क्लास लूँगा, जिसमें अभिवृद्धि अर्थात ग्रोथ और डेवलपमेंट अर्थात विकास के बारे में पढ़ाऊँगा। साथ ही एक और इंपॉर्टेंट बात है कि अगर आप इन क्लासेस की pdf भी प्राप्त करना चाहते हैं तो हमारे टेलीग्राम चैनल का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दिया गया है, आप उससे ज्वाइन हो जाइए, क्योंकि सारी pdf हमारे टेलीग्राम में ही दी जाएंगी। तो चलिए फिर बिना किसी देरी के शुरू करते हैं। आज का हमारा टॉपिक क्या है? अब वृद्धि और विकास। चलिए अब वृद्धि के बारे में जान लेते हैं। जब हमारे शरीर की संरचना या आकार बढ़ना शुरू होता है तो उसे वृद्धि कहते हैं। तो वृद्धि किसे कहते हैं? जो हमारे शरीर का आकार है, विभिन्न प्रकार के जो हमारे शरीर की संरचनाएं हैं, जैसे कि हाथ, पैर और विभिन्न प्रकार की जो शरीर की अन्य सारी संरचनाएँ हैं, वह बढ़ना शुरू कर देती हैं, तो उसे हम क्या कहते हैं? वृद्धि कहते हैं। दूसरा बिंदु है कि वृद्धि का स्वरूप बाह्य होता है। वृद्धि का स्वरूप बाह्य होता है, आंतरिक नहीं होता। यही प्रश्न बनता है, विकास का स्वरूप जो है वह आंतरिक और बाह्य दोनों होता है। अभी आप आगे पढ़ेंगे, लेकिन वृद्धि का स्वरूप हमेशा बाह्य ही होता है, आंतरिक नहीं होता। वृद्धि कुछ समय के बाद रुक जाती है। वृद्धि जो है वह कुछ समय के बाद रुक जाती है। ध्यान रखिएगा, विकास जो है वह निरंतर चलता रहता है। आप सामाजिक रूप से, मानसिक रूप से हमेशा विकसित होते रहते हैं, लेकिन जो वृद्धि होती है, जो शारीरिक संरचनाएं की वृद्धि होती है, शारीरिक शारीरिक संरचनाओं का जो बढ़ना होता है वह एक समय के बाद रुक जाता है। इसलिए वृद्धि के बारे में तीन पॉइंट इंपॉर्टेंट क्या हो गए कि वृद्धि का स्वरूप बाह्य होता है, आंतरिक बिल्कुल नहीं होता। वृद्धि कुछ समय के बाद रुक जाती है और हमारे शरीर की संरचनाओं का बढ़ना जो है वह क्या है? वृद्धि है। जैसे कि लंबाई चौड़ाई, ध्यान रखिए, जैसे कि लंबाई और चौड़ाई। चलिए आगे देखते हैं। वृद्धि कम क्रम के अनुसार नहीं चलती। ध्यान रखिएगा, वृद्धि का कोई क्रम निश्चित नहीं है। वृद्धि का कोई निश्चित क्रम नहीं है। जैसे कि कभी-कभी हमारी लंबाई पहले बढ़ती है, उसके बाद भार बढ़ता है, और कुछ बच्चों में ऐसा है कि, कि किसी कोई बच्चे बहुत छोटे में ही मोटे हो जाते हैं, लेकिन लंबाई नहीं बढ़ती, बाद में लंबाई बढ़ती है या फिर नहीं भी बढ़ती है। तो वृद्धि का कोई क्रम निश्चित नहीं होता, लेकिन जो विकास है उसका एक निश्चित क्रम होता है। ध्यान रखिएगा, वृद्धि का कोई क्रम निश्चित नहीं होता। किसी बच्चे में लम, कोई बच्चा पहले लंबा हो जाता है, पतला सा होता है, बाद में उसकी भार बढ़ता है, लेकिन कुछ बच्चे मोटे रहते हैं, बाद में भार बढ़ता है, तो बाद में मतलब हाइट बढ़ती है। तो वृद्धि का कोई क्रम नहीं होता। कभी लंबाई आपकी बढ़ सकती है, फिर कभी भार बढ़ सकता है, लंबाई बढ़ सकती है, भार कभी भी बढ़ सकता है। इस प्रकार से कोई क्रम इसका निश्चित नहीं होता है। वृद्धि का हम मापन कर सकते हैं। ध्यान रखिएगा, एक और इंपॉर्टेंट बिंदु है कि वृद्धि को हम माप सकते हैं, लेकिन विकास को हम माप नहीं सकते। आपका मानसिक विकास जो है उसको आप मापने का प्रयास तो करते हैं, लेकिन कुछ हद तक ही माप सकते हैं, लेकिन वृद्धि को हम पूर्णतः माप सकते हैं। जैसे कि आपकी लंबाई कितनी है, आप पाँच फुट सात इंच के हैं या पाँच फुट छः फुट के हैं, तो आप इसको नाप माप सकते हैं। आपका वजन कितना है, आप पचास के जी हैं या साठ के जी हैं, जो भी हैं, आप माप सकते हैं। इसलिए वृद्धि को हम माप सकते हैं।
वृद्धि केवल परिमाणात्मक होती है, ध्यान रखिएगा, वृद्धि जो है वह परिमाणात्मक होती है, उसका कुछ मान होता है। हमेशा वृद्धि का कुछ मान होता है, जैसे कि मान का मतलब क्या होता है, संख्यात्मक मान होता है, जैसे कि साठ के जी, पाँच फुट सात इंच, इस प्रकार से मान होता है, गुणात्मक नहीं होती वृद्धि, ध्यान रखिएगा। वृद्धि होने से विकास हो सकता है और नहीं भी, ध्यान रखिएगा, वृद्धि के साथ विकास हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता है। जैसे कि कोई बच्चा है, किसी किसी बच्चे में आप देखे होंगे डिफिशियंसी होती है, उसकी हाइट तो बढ़ती जाती है लेकिन उसका मानसिक जो विकास है उतना ही बच्चे जैसा ही रहता है। वह पाँच फुट का हो जाएगा, वह उसकी उम्र सत्रह अठारह साल हो जाएगी, लेकिन जो उसका मस्तिष्क है वह दो साल तीन साल पाँच साल बच्चे की तरह ही तरह ही प्रदर्शित करता है। तो वृद्धि के साथ जो है वह विकास चल भी सकता है और नहीं भी चल सकता है, ध्यान रखिएगा। उदाहरण देख लेते हैं, मैं एक उदाहरण दे ही दिया, दूसरा भी देख लेते हैं। जब कोई आदमी मोटा हो जाता होता जा रहा है तो उसकी वृद्धि हो रही है, परंतु ये जरूरी नहीं है कि मोटा होने से उसकी क्रियात्मक विकास भी बढ़े, ध्यान रखिए। मोटा हो रहा है तो उसकी वृद्धि हो रही है, लेकिन मोटा होने के साथ उसका क्रियात्मक मतलब क्रिया करने का जो गुण है वह भी विकसित हो या आवश्यक नहीं है, हो भी सकता है नहीं भी हो सकता है। तो इसलिए इसमें कहा गया है वृद्धि के साथ विकास हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता है। अब विकास आ गया, लेकिन विकास पढ़ने से पहले हम वृद्धि को एक बार और हम सारे पॉइंट क्लियर कर सकते हैं। शरीर की संरचनाओं का बढ़ना क्या है, वृद्धि है। पहला पॉइंट तो यही है कि शरीर की संरचनाएं जो बढ़ती हैं उसका बढ़ना ही वृद्धि है। वृद्धि का स्वरूप हमेशा बाह्य होता है, आंतरिक बिल्कुल नहीं हो सकता। बाह्य का मतलब क्या होता है कि हमें वह सर, हमें स्पष्ट रूप से दिखता है कि वृद्धि हो रही है। जैसे कि हमें स्पष्ट रूप से दिखता है कोई बच्चा बड़ा हो रहा है तो हमें दिख रहा है कि इसकी हाइट बढ़ रही है, लेकिन अगर आपका मानसिक विकास हो रहा है तो वह स्पष्टता आप उसको देख नहीं सकते, तो वह आंतरिक वृद्धि है, वह विकास है, क्योंकि उसका स्वरूप आंतरिक है तो वह विकास कहलाता है। लेकिन वृद्धि का स्वरूप हमेशा बाह्य होता है। वृद्धि कुछ समय बाद रुक सकती है, वो रुक जाती है, ध्यान रखिएगा, वृद्धि हमेशा निरंतर चलती नहीं रहती है। जो शरीर की संरचनाओं का बढ़ना है वह कुछ समय के बाद रुक ही जाती है, जैसे कि लंबाई और चौड़ाई, ध्यान रखिएगा। इसके बाद क्या बिंदु था कि वृद्धि क्रम के अनुसार नहीं चलती है। कभी-कभी हम लंबे पहले होते हैं, बाद में मोटा होते हैं, फिर कभी-कभी उसके बाद क्या होता है, कभी-कभी कोई बच्चा जो होता है पहले से ही छोटे छोटे उम्र में ही सात आठ साल में ही मोटापा उसको बहुत ज़्यादा हो जाता है, बाद में हाइट बढ़ती है। तो वृद्धि का कोई क्रम निश्चित नहीं है, उसका कोई निश्चित क्रम नहीं है, किसी भी प्रकार से चल सकती है। ये पॉइंट था। उसके बाद अगला पॉइंट था वृद्धि को हम माप सकते हैं। वृद्धि को हम माप सकते हैं, जैसे कि आपका वजन कितना है, आपकी भार कितना है, लंबाई कितना है, हम आपको माप सकते हैं। वृद्धि केवल परिमाणात्मक होती है। परिमाणात्मक मतलब क्या होता है, वृद्धि का एक मान होता है, जैसे कि पाँच फुट सात इंच, अस्सी के जी, पचास के जी, इस प्रकार से मान होता है। और गुणात्मक नहीं होती। गुणात्मक क्या होता है, विकास होता है। वृद्धि होने से विकास हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता। मैंने ही बताया कि वृद्धि के साथ विकास हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता है। जैसे कि अब देखिए कोई बच्चा है, उसकी उम्र मान लीजिए अठारह साल की है और हो सकता है उसका जो मानसिक विकास है, उसका सामाजिक विकास भी अठारह साल का ही तक का ही हो, तो उसमें क्या होगा कि वृद्धि के साथ विकास हो रहा है। लेकिन उसी बच्चे में कोई और एक बच्चा है, उसके अंदर कोई डिफिशियंसी है, मान लीजिए उसकी उम्र पंद्रह साल है लेकिन उसका मानसिक विकास दस ही साल का है, तो वृद्धि के साथ विकास नहीं हो रहा है इस पक्ष में, तो वृद्धि के साथ विकास हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता है। चलिए अब विकास विकास के बारे में देखते हैं। विकास का डेवलपमेंट इंग्लिश में कहते हैं।
हमारे मानसिक, सामाजिक, संवेगात्मक और बौद्धिक पक्षों में परिपक्वता आती है, उसे विकास कहते हैं। तो मानसिक पक्ष में हमारे मस्तिष्क से संबंधित, सामाजिक पक्ष मतलब समाज से संबंधित जो पक्ष होते हैं, संवेग से संबंधित पक्ष को संवेगात्मक कहते हैं, जैसे कि रोना, हंसना, समझना, ये सब। और बौद्धिक पक्ष जो बुद्धि से संबंधित पक्ष होते हैं, बौद्धिक पक्ष इसमें हम कुछ निर्णय लेते हैं, इसमें जब परिपक्वता आती है इसे ही विकास कहते हैं। परिपक्वता आने का मतलब क्या है कि जब हम ये धीरे धीरे विकसित होते रहते हैं, ये पक्ष धीरे धीरे एक लेवल अप होते रहते हैं, उसे क्या कहते हैं, विकास कहते हैं। दूसरा बिंदु है कि विकास का स्वरूप आंतरिक और बाह्य दोनों होता है। विकास का स्वरूप आंतरिक और बाह्य दोनों होता है, जैसे कि मस्तिष्क और भाषा ज्ञान। मस्तिष्क का विकास आप देख सकते हैं मस्तिष्क विकसित हो रहा है, नहीं, ये इसका स्वरूप क्या है, आंतरिक है, लेकिन भाषा ज्ञान का विकास आप समझ सकते हैं। कोई बच्चा पहले बड़बड़ा रहा है, छोटा सा बच्चा होता है एक दो साल का, तो वो बैबलिंग करता है ना, बड़बड़ाना, अभी आप इसको पढ़ेंगे आगे, तो वह बैबलिंग करता है, फिर धीरे धीरे अच्छे से, फिर उसके बाद उसकी भाषा जो है शुद्ध परिष्कृत हो जाती है। तो ये इसका जो विकास है इसको हमें प्रदर्शित होता है, हम समझ सकते हैं कि बच्चे का विकास भाषा का हो रहा है, तो ये बाह्य होता है। अगला बिंदु है कि विकास जीवन भर चलता है। जैसे कि आपने पढ़ा भी कि वृद्धि जो है वह एक समय के बाद रुक जाती है, लेकिन विकास जीवन भर चलता रहता है। मतलब आप आपका मानसिक, सामाजिक, संवेगात्मक और बौद्धिक पक्ष जो है वह जीवन भर विकसित होता रहता है। आप हर उम्र में कुछ ना कुछ सीखते रहते हैं। इसमें निश्चित क्रम भी होता है, ध्यान रखिएगा, विकास में एक निश्चित क्रम भी होता है। जैसे कि हमें अपना मस अपना जितना विकास करना होता है उतना हो जाता है। निश्चित क्रम का मतलब क्या है कि हमें जितना विकास करना रहता है उतना हो जाता है। मानसिक विकास, सामाजिक विकास जितना हम चाहेंगे उतना ही होगा। ध्यान रखिएगा कि इसमें एक क्रम निश्चित होता है कि हम जितना विकास अपना करना चाहते हैं, जिस प्रकार से हम अपने विकास करना चाहते हैं उतना विकास हमारा हो जाता है। मानसिक विकास, सामाजिक विकास जितना हम चाहेंगे उतना विकसित हो जाएगा। तो विकास में एक निश्चित क्रम होता है। विकास को हम सीधे सीधे माप नहीं सकते। मैंने आपको बताया था वृद्धि को आप माप सकते हैं, आपका वजन कितना है, आपकी हाइट कितनी है, अब इस प्रकार आप माप सकते हैं। लेकिन विकास को हम सीधे सीधे माप नहीं सकते हैं। जैसे कि हमारा सामाजिक विकास कितना हुआ है, नैतिक विकास कितना हुआ, आप इसको पता लगा सकते हैं। आप सामाजिकता आपके अंदर कितनी आ गई, आप इसका कोई पता नहीं लगा सकते ना। आप मानसिक विकास का भी मापन कर सकते हैं, लेकिन केवल कुछ हद तक। इसलिए विकास को हम सीधे सीधे माप नहीं सकते हैं। विकास परिमाणात्मक और गुणात्मक दोनों होती है। ध्यान रखिएगा, विकास जो है वह परिमाणात्मक और गुणात्मक दोनों होती है, जबकि वृद्धि जो है वह केवल परिमा परिमाणात्मक होता है, अर्थात उसका एक मान होता है जरूर, लेकिन विकास में परिमाणात्मक और गुणात्मक दोनों वृद्धि होती है। विकास में परिमाणात्मक और गुणात्मक दोनों होता है। इनमें नैतिक विकास, सामाजिक विकास, बौद्धिक विकास अवश्य होता है। ध्यान रखिएगा, विकास में क्या होता है, नैतिक विकास, सामाजिक विकास और बौद्धिक विकास अवश्य ही होता है। विकास वृद्धि के बिना भी संभव है। ध्यान रखिएगा, विकास जो है वह वृद्धि के बिना भी संभव है। अर्थात अगर कोई बच्चा है, उसके शरीर की हाइट नहीं बढ़ रही है, तो ये जरूरी नहीं है कि वो सामाजिक, उसका सामाजिक विकास नहीं हो रहा है या फिर नैतिक विकास, नैतिकता उसके अंदर नहीं आ रही। इसलिए विकास जो है वो वृद्धि के बिना भी संभव है, क्योंकि कुछ व्यक्तियों का आकार, जैसे मैंने अभी बताया, कुछ व्यक्तियों का आकार, ऊंचाई या भार नहीं बढ़ता, परंतु उनमें नैतिक विकास, सामाजिक विकास और बौद्धिक विकास अवश्य होता है। जैसे कि कुछ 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 लोग होते हैं जि, जिनकी उम्र कई हो जाती है, तीस पैंतीस साल हो जाती है, लेकिन उनका कद छोटा रहता है, जिन्हें बौने कद के होते हैं, लेकिन उनका सामाजिक विकास और नैतिक विकास होता रहता है। इसलिए विकास वृद्धि के बिना भी संभव है।
शारीरिक विकास की विभिन्न अवस्थाएं अब हम देख लेते हैं। शारीरिक विकास की विभिन्न अवस्थाएं। अब हमारा अगला बिंदु है परिपक्वता। अगला बिंदु क्या है? परिपक्वता मोस्ट इंपॉर्टेंट बिंदु है। इसकी जो डेफिनेशन है हूबहू ऐसे पूछी जाती है, दो तीन बार प्रीवियस ईयर में पूछी गई है। परिपक्वता की हूबहू डेफिनेशन पूछ ली जाती है और डैश करके पूछ लेता है। इतना पूरा पूछेंगे, लेकिन यहाँ मैचुरेशन जो लिखा है इसको डैश, यहाँ डैश रहेगा और यहाँ आपको फिल करना होता है। चार ऑप्शन में से आपको मैचुरेशन भरना होता है। तो डेफिनेशन इसकी क्या है कि अनुवांशिक विन्यास के पूर्व निर्धारित रूप से प्रकट होने का प्रोसेस मैचुरेशन कहलाता है। अनुवांशिक विन्यास क्या है? अनुवांशिकता आपके माता और पिता के गुणों से आती है ना, तो आपके माता और पिता के जो कुछ गुण होते हैं वो पूर्व निर्धारित होते हैं जो आपके अंदर आने होते हैं, और उनको जब वो प्रकट होने लगते हैं तो उसे ही क्या कहता कहलाया जाता है? मैचुरेशन कहलाता है। आप समझे, आपके माता और पिता के कुछ गुण हैं जो वह आपके जीन्स से आपके अंदर आएंगे, और वो जो गुण जब आ जाएंगे पूर्व निर्धारित होते हैं, क्योंकि आपके माता और पिता से ही आपके गुण आने हैं। जो भी कुछ भी आपको सीखना है जीन्स के अनुसार आपके माता और पिता से ही सीखना है, तो वह पूर्व निर्धारित होते हैं। लेकिन जब वह प्रकट होने लगते हैं तो उसे ही क्या कहा जाता है? मैचुरेशन कहा जाता है। बहुत इंपॉर्टेंट है, हूबहू आता है। या हेरिडिटी से रिलेटेड होता है। ध्यान रखिएगा, हेरिडिटी का अर्थ क्या होता है? वही अनुवांशिकता, अर्थात आपके माता और पिता से ही संबंधित होता है। तो परिपक्वता जो होता है वह हेरिडिटी से रिलेट रिलेटेड होता है, और बड़े होने पर मैच्योरिटी आती है। ध्यान रखिएगा, मैच्योरिटी जो है वह बड़े होने पे ही आती है। अब विकास के आयाम देख लेते हैं। विकास बहुआयामी अर्थात मल्टी डायमेंशनल होता है और मल्टी डायरेक्शनल में होता है। ध्यान रखिएगा, विकास जो है वह बहुआयामी होता है, मतलब बहुत आयाम में होता है। शारीरिक, अब विकास के दो प्रकार हैं, शारीरिक विकास, गत्यात्मक विकास। विकास जो है दो प्रकार से हम देख सकते हैं, शारीरिक विकास और गत्यात्मक विकास। शारीरिक विकास जो शरीर का विकास होता है, गत्यात्मक विकास क्या होता है? यह एक तरह से बालक के शरीर शारीरिक विकास से जुड़ा होता है। ध्यान रखिए, गत्यात्मक विकास जो है एक तरह से फिजिकल डेवलपमेंट अर्थात शारीरिक विकास से ही संबंधित होता है। या मसल्स हमारी मांसपेशियों, हड्डियों की क्षमता और उन पर कंट्रोल करने से संबंधित होता है। ध्यान रखिएगा, गत्यात्मक विकास जो होता है हमारी मांसपेशियों, हड्डियों की क्षमता और उन पर कंट्रोल करने से संबंधित होता है। गामक विकास में बालकों के चलने, दौड़ने, कूदने, भोजन करने आदि विषय को शामिल किया जाता है। गामक विकास, यही गत्यात्मक विकास को गामक विकास भी कहते हैं, और इसमें बालक के चलने, दौड़ने, कूदने, भोजन करने आदि विभिन्न क्रियाओं को सम्मिलित किया जाता है। इसे हम दो भागों में बांटते हैं। प्रश्न यहाँ से बनता है, इसे हम दो भागों में बांटते हैं, फाइन मोटर स्किल और ग्रॉस मोटर स्किल। अब देखते हैं फाइन मोटर स्किल क्या होता है और ग्रॉस मोटर स्किल क्या होता है। चलिए अब देखते हैं। फाइन मोटर स्किल में होता है कि इसमें मसल्स का कम यूज होता है, तो जिन क्रियाओं को करने में मसल्स का कम यूज होता है उन्हें हम फाइन मोटर स्किल्स कहते हैं। जैसे कि लिखना, लिखना आदि, खाना खाना, कटिंग करना, कलरिंग करना। जैसे कलरिंग कर रहे हैं बच्चा, कटिंग कर रहा है, लिख रहा है, तो इसमें मांसपेशियों का कम यूज हो रहा है। इसमें क्या है, मसल्स का कम यूज हो रहा है, तो इसे हम क्या कहते हैं, फाइन मोटर स्किल। जैसे कि जैसे कि आपको सुई में धागा डालना है तो वो क्या है, फाइन मोटर स्किल है, क्योंकि मसल्स का कम यूज हो रहा है। लेकिन आप दौड़ रहे हैं, ग्रास मोटर स्किल देख लेते हैं। मसल्स का ज़्यादा यूज होता है, जैसे कि बच्चा कोई स्विमिंग कर रहा है उसमें मसल्स का ज़्यादा यूज होगा ना, क्रिया कर रहा है। अगर कोई बच्चा जंप कर रहा है, खेल रहा है, क्रिकेट खेल रहा है या कोई भी प्रकार का स्पोर्ट्स खेल रहा है, रनिंग कर रहा है, तो इसमें क्या होता है कि ज़्यादा मसल्स का यूज होता है। तो ये है ग्रॉस मोटर स्किल। चलिए अब इसका क्विक रिविजन देख लेते हैं। अब वृद्धि के बारे में देख लेते हैं। शरीर का बढ़ना वृद्धि कहलाता है। इसका स्वरूप हमेशा बाह्य होता है या कुछ समय के बाद रुक जाती है, यह निरंतर नहीं चलती है, कुछ समय के बाद रुक जाती है। पॉइंट वाइज ही मैं बता रहा हूँ क्योंकि इसको मैं शुरू में समझा चुका हूँ। और वृद्धि क्रम के अनुसार नहीं चलती, वृद्धि का कोई एक निश्चित क्रम नहीं होता। वृद्धि को हम माप कर सकते हैं, वृद्धि का हम मापन कर सकते हैं और इसका केवल परिमाणात्मक होती है। वृद्धि जो है वह केवल परिमाणात्मक होती है। वृद्धि होने से विकास हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता है। विकास के कुछ पॉइंट देख लेते हैं। मानसिक, सामाजिक, संवेगात्मक और बौद्धिक अर्थ और नैतिक पक्षों का जो विकास होता है, परिपक्वता होती है, उसे भी विकास कहते हैं। इसका स्वरूप आंतरिक और बाह्य दोनों होता है। जैसे कि मस्तिष्क में आंतरिक विकास होगा, भाषा ज्ञान से बाह्य, यह जीवन भर चलता है। विकास जो है जीवन भर चलने वाली प्रक्रिया है। विकास में निश्चित क्रम होता है, विकास में निश्चित क्रम होता है, ध्यान रखिएगा। विकास को हम सीधे सीधे माप नहीं सकते, विकास को हम सीधे सीधे माप नहीं सकते हैं और यह परिमाणात्मक और गुणात्मक दोनों होता है, ध्यान रखिएगा। विकास परिमाणात्मक और गुणात्मक दोनों होता है। विकास वृद्धि के बिना संभव है, ध्यान रखिएगा। विकास जो है वो वृद्धि के समय संभव है, वृद्धि के बिना भी संभव है। शारीरिक विकास की विभिन्न अवस्थाएं चलिए देखते हैं। परिपक्वता कहलाती है। आनुवांशिक विन्यास के पूर्व निर्धारित रूप से प्रकट होने का प्रोसेस मैच्योरेशन कहलाता है। आनुवांशिक विन्यास क्या होता है? आनुवांशिक विन्यास होता है जो आपके माता पिता के जो गुण होते हैं वह आपके अंदर आते हैं, यही आनुवांशिकता कहलाती है। तो इसमें आपके जो गुण आने हैं वह निश्चित होते हैं और ये निश्चित जब गुण आपके प्रकट होने लगते हैं आपके अंदर तो इसे ही मैच्योरेशन कहलाती है, कहलाया जाता है। यह हेरिडिटी से रिलेटेड होता है। यह हेरिडिटी अर्थात आपके माता और पिता से संबंधित होता है और बड़े होने पर मैच्योरिटी आती है। विकास के आयाम दो हैं, शारीरिक विकास और गत्यात्मक विकास। शारीरिक विकास जो शरीर का विकास होता है, गत्यात्मक विकास जिसमें मसल्स, हड्डियाँ की क्षमता और उन पर कंट्रोल करने से संबंधित होता है और यह शारीरिक विकास से ही संबंधित होता है। इसमें चलने, दौड़ने, कूदने, भोजन करने आदि विभिन्न प्रकार की क्रियाएं होती हैं और इसे दो भागों में बांटते हैं, फाइन मोटर स्किल और gross motor skill. Fine motor skill क्या होता है? इसमें मांसपेशियों का कम यूज होता है, जैसे कि लिखना, ड्राइंग करना, पेपर कटिंग करना, सुई में धागा डालना। और ग्रॉस मोटर स्किल जिसमें मांसपेशियों का अधिक यूज होता है, जैसे स्विमिंग, जंपिंग करना, स्पोर्ट्स कुछ किसी प्रकार का खेलना, रनिंग करना इत्यादि। चलिए चलिए फिर आज के सेशन को हम यही समाप्त करते हैं। आशा करता हूँ कि आपको यह सेशन पसंद आया होगा। साथ ही अगर आप इसकी pdf प्राप्त करना चाहते हैं तो हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया गया है, आप उससे ज्वाइन हो जाइए। चलिए फिर धन्यवाद।